Next level.
नमस्ते, मैं हूं देव, आपका म्यूजिक इंस्ट्रक्टर। आज हम देखेंगे मेरे प्रोडक्शन बैग के अंदर क्या-क्या चीजें होती हैं जो मैं studio लेकर जाता हूं या जब भी ट्रैवल कर रहा होता हूं, और उसमें से क्या-क्या चीजें हैं जो आपके भी काम आ सकती हैं जब आप भी ट्रैवल कर रहे हो। जल्दी से मेरे बैग को करते हैं अनजिप। तो बिल्कुल जीरो से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं बिल्कुल अपनी जो सबसे पीछे जिप है वो देखता हूं, उसके अंदर ओके एक बुक है, राइट। तो बुक है ऑटोबायोग्राफी ऑफ अ योगी और काफ़ी थिक बुक है। काफ़ी बार मैं पढ़ चुका हूँ, लेकिन जब भी मुझे अ, समय मिलता है मैं फिर से पढ़ता रहता हूँ, क्योंकि जितनी बार भी ये बुक आप पढ़ेंगे उतनी बार ही कुछ ना कुछ आपको नया सीखने को मिलता रहता है। उसके बाद मेरी मैकबुक है, आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा बैग है, वीआईपी का ये बैग है और <laughs> मम्मी ने मुझे गिफ्ट किया था। सबसे पहले ये देख रहे हैं आप, तो ये मेरी मैकबुक प्रो है और जिन्होंने भी मेरा व्लॉग देखा होगा जब मैंने मैकबुक परचेज करने गया था तो आपको मालूम होगा कि मैकबुक प्रो है लेटेस्ट M1 Pro chip वाली, जो अभी मैंने दो तीन महीने पहले ही ली थी। उसके बाद ये बीच की जिप, तो यहाँ हमारे पास एक तो है ऑब्वियसली मेरी मैकबुक का चार्जर और एक मेरे पास निकलती है मेरी हार्ड डिस्क। दो टेराबाइट की हार्ड डिस्क है ये, आप एसएसडी भी यूज़ कर सकते हैं, हार्ड डिस्क भी यूज़ कर सकते हैं। मैं इसके अंदर अपने सारे प्रोजेक्ट्स रखता हूँ, सब सैम्पल्स रखता हूँ, काफ़ी प्रोजेक्ट्स के बैकअप वगैरह सब कुछ इसके अंदर ही होता है, क्योंकि कंप्यूटर का भरोसा नहीं है कब क्या चीज़ फंक्शन करना, अ, काम करना कम कर दे, तो आपके पास बैकअप होना हर चीज़ का बहुत ज़रूरी है। काफ़ी जिप है इसके अंदर, एक और जिप, और देखते हैं इसके अंदर क्या है। फिलहाल ये कंपार्टमेंट मेरा खाली है और रह गया मेरा फाइनली एकदम फ्रंट का, और आप देख सकते हैं उसमें काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो यहाँ पर मैं देख सकता हूँ। सबसे पहले मेरे पास एक माउस है, ऑब्वियसली ट्रैवल के दौरान काम करने के लिए मैं ट्रैक पैड, टच पैड के ऊपर बिल्कुल भी, अ, जो है मैं एफिशिएंटली काम नहीं कर सकता, मुझे हमेशा एक माउस चाहिए ही होता है, इसलिए मैंने एक वायरलेस माउस इसके अंदर रखा हुआ है। उसके बाद हम देखें तो एक छोटी सी मेरे पास नोटबुक है, कुछ लिरिक्स लिखने को या कुछ भी और कोई फाइनेंशियल चीज़ हो, कुछ भी काम करने के लिए ये मेरे काम आ जाती है, राइट। इसके बाद हम देखें तो मेरे पास एक बहुत ही बढ़िया यहाँ पर पेन है और दो मेरे पास पेंसिल हैं। आप देख सकते हैं ज़्यादातर मैं पेंसिल ही यूज़ करता हूँ काम करने के लिए। और ये देखिए कुछ मैंने ग्रीन टी भी रखी हुई हैं जो नीदरलैंड से मेरे फ्रेंड लेके आया था मेरे लिए, तो अलग-अलग फ्लेवर की हैं और कभी ज़रूरत पड़ जाती है गर्म पानी में डाला और पी लिया। इसके अलावा यहाँ पर अगर देखें तो मेरे पास ये टाइप सी पोर्ट की एक्सटेंशन है, क्योंकि आपको मालूम है जो मैकबुक है उसमें सिर्फ टाइप सी पोर्ट है, कोई भी यूएसबी ए या कुछ भी दूसरे तरह का पोर्ट नहीं है। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि तीन जो है वो फास्ट जो है पोर्ट है मेरे पास टाइप ए और एक टाइप सी भी है, राइट। ब्लू जो कलर है आपको मालूम है वो हाई स्पीड का ही निशानी होती है, 3.0 या 3.1 की, राइट। इसके बाद यहाँ पर देखूं तो मेरे JBL के TWS, क्योंकि कहीं भी ट्रैवल के दौरान कुछ काम करना है या गाने सुनने हैं तो कोई वीडियो देखनी है तो ये बहुत ही हैंडी है। और यहाँ पर अगर मैं देखूं ये छोटे से हिस्से में मेरा शार्पनर पेंसिल के लिए, राइट, और उसी के साथ ही इरेजर है। तो यही चीज़ें हैं। और यहाँ अंदर हम देखें तो सेल है मेरे पास, कुछ बैटरीज कभी भी काम आ जाती हैं, कहाँ भी कोई कीबोर्ड लेना हो, कुछ लेना हो। और मेरे पास एक कटर है, ये भी बहुत ही हैंडी है, कभी यूज़ हो जाता है। और आपने देखा है इसी कटर से मैं अनबॉक्सिंग वीडियोस भी अपलोड करता हूँ। और उसके अंदर एक और जिप है, इसके अंदर देखते हैं क्या है। <laughs> राइट, वर्कआउट आपको मालूम है मेरी ज़िंदगी में या तो मेरे हाथ में होता है माउस या डंबल, तो कभी अगर वर्कआउट मिस हो गया तो थोड़ा बहुत फोर आर्म्स के वर्कआउट के लिए ये भी काम आ जाता है। तो काफ़ी सारे कमेंट्स में हमेशा होता था कि आपका जो व्लॉग है उसमें हम बैग देखते हैं, बैग के अंदर क्या क्या चीज़ें होती है। आज मैंने आपको बता दी। मेरी ऑब्वियसली मैकबुक है काम करने के लिए, उसका चार्जर है, बैकअप के लिए मेरे पास हार्ड डिस्क है जिसमें स्टेम्स, प्रोजेक्ट, सैंपल्स सब कुछ होते हैं। छोटी सी नोटबुक है काम करने के लिए, ग्रीन टी, ईयरफोन्स है मेरे TWS, एक माउस है, थोड़ी बहुत सेहत का ध्यान रखने की चीज़ है, और एक्सटेंशन है type C to type A, batteries हैं, एक कटर है, और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, ज़िंदगी में कोई ना कोई बुक आपको हमेशा पढ़ते रहनी चाहिए। ये आपको मालूम है एक व्लॉग के अंदर जब मैं ये autobiography of a yogi purchase करने गया था वो भी मैंने आपको दिखाई थी। फाइनली यही सब चीज़ें मेरे बैग के अंदर होती हैं, तो आज आपने देख ली है। मिलते हैं किसी और लेक्चर में, किसी और व्लॉग में, किसी और वीडियो में। तब तक के लिए Dev next level signing out. नमस्ते।
Next level.